हेलो दोस्तों, Rakesh Jhunjhunwala को कौन नहीं जानता। इनकी पाँच इन्वेस्टिंग टिप्स मैं आपको देता हूँ और आप देख के लोहा मान जाएँगे। तो बात को शुरू करेंगे। शुरू करने से पहले अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ ये शेयर भी कर सकते हैं आप। आइए इस बात को समझते हैं। ArvindSir Motivation चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जैसा आप देख रहे हैं, how to start investing 5 lessons for beginners. कहां से? Rakesh Jhunjhunwala साहब के। Rakesh Jhunjhunwala को कौन नहीं जानता है। इन्होंने इन, इन, इन्वेस्टिंग जब शुरू की थी तो केवल पांच हजार रुपए से शुरू की थी और अब ये इस दुनिया में नहीं है। जब ये छोड़ के गए इस दुनिया को तो उनके पीछे पैंतालीस हजार करोड़ रुपए की संपत्ति छोड़ के गए हैं। तो इज ए बिग मैन और सब काफी इज्जत की नजरों से Rakesh Jhunjhunwala को देखते हैं। क्या टिप्स हैं इनकी वो देख लेते हैं हम लोग। पहली, Rakesh Jhunjhunwala के पांच बिग लेसन्स फॉर इन्वेस्टिंग। ऐसी कंपनीज ढूंढो जो दूसरों को टक्कर दे के आगे बढ़ी हो, यानी कॉम्पिटिटिव कंपनी होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि उन्होंने कुछ ऐसी चीज पकड़ ली जहां पे कोई कंपटीशन नहीं है या बहुत कम है, वैसी कंपनी ना पकड़िए। ऐसी कंपनी पकड़िए जिन्होंने लोगों को, अपने कंपटीशन को कड़ी टक्कर दी है और जीता है गेम, क्योंकि कई कंपटीशन आगे भी जब आएंगे तो भी ये कड़ी टक्कर दे पाएंगी और विजेता के रूप में निकल पाएंगी, निखर पाएंगी। तो ऐसी कंपनीज को ढूंढना जरूरी है जो कॉम्पिटिटिव हो, टक्कर देके आगे बढ़ी हो। दूसरा बिग लेसन, हमेशा सही होना जरूरी नहीं है। आप जब इन्वेस्टिंग करते हैं तो एक दो कंपनी में अगर गलत इन्वेस्टमेंट भी हो जाए तो आप उसको लेके परेशान ना हो, उससे सीखें। या तो आप अर्न करेंगे या लर्न करेंगे। यही बात ये कहते हैं, because either you earn और यू लर्न। तो किसी एक दो कंपनी में अगर इन्वेस्टमेंट गलत हो जाता है तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, आप उससे सीखिए और अगला जो आपका डिसीजन हो वो समझ बूझ के लीजिए। तीसरे की बात करते हैं, कमाने से पहले सीखें। हमेशा इस मेंटेलिटी से मैदान में ना उतरें शेयर मार्केट में कि आपको कमाना ही है, कमाना ही है, और उसके हिसाब से आप उसकी जानकारी या नॉलेज इकट्ठा ना कर पाएं। जितनी बेहतर आपकी नॉलेज होगी उतना ही बेहतर आप स्टॉक मार्केट में परफॉर्मेंस अपनी कर सकेंगे। तो पूरी इंफॉर्मेशन या पूरे ज्ञान के बिना आप इन्वेस्टमेंट नॉलेज लेके जाएंगे तो रिस्की बना रहेगा। ज्यादा इंफॉर्मेशन, ज्यादा नॉलेज, ज्यादा चांसेस हैं कि हमें, हम लोग स्टॉक मार्केट में बेहतर परफॉर्मेंस कर सकें। चौथा, पेशेंस ही सक्सेस की की है। पेशेंस या धैर्य रखने की जरूरत है। Rakesh Jhunjhunwala का कहना है कि बिजनेस खरीदो, स्टॉक्स नहीं। यानी हमें बिजनेस लेना है, स्टॉक नहीं। वो बिजनेस जब ग्रो करेगा तो हमारा स्टॉक भी ग्रो करेगा।
जब तक बिजनेस की नींव संभली हुई है तब तक कोई भी शेयर का शेयर को मत बेचो। जब तक बिजनेस एंटिटी मजबूती से है तब तक शेयर को बेचने का कोई लाभ नहीं है। पेशेंस रखिए, धीरे धीरे सब बढ़ जाते हैं। 21 दिन में पैसा डबल ऐसा बिल्कुल नहीं होता कि आप सोचें कि रातों रात या 21 दिन में पैसा डबल कर लीजिए। पेशेंस रखना होगा, धैर्य रखना होगा। कंपनी अच्छी है तो आने वाले दिनों में अच्छा परफॉर्मेंस वो करके रहेगी। पांचवी स्टॉक लेसन्स की बात करते हैं। स्टॉक मार्केट को अपना पैशन बना लीजिए। जितना उसमें डूबेंगे आप, उससे प्यार करेंगे जितना, है ना, उतना ही स्टॉक मार्केट आपसे प्यार करेगा। तो स्टॉक मार्केट में पैशन के तहत जाइए कि मुझे और सीखना है और बेहतर करना है। देखिए स्टॉक मार्केट में कभी भी आपको निराशा हाथ नहीं लगेगी। बस जानकारी रखिए, पेशेंस रखिए, डिसिप्लिन्ड अप्रोच होनी बहुत जरूरी है। और ये थे 5 लेसन्स जो हमेशा ध्यान रखने चाहिए। एक बिग बुल से 5 लेसन्स जो हमें शेयर मार्केट में बेहतर मुनाफा या अच्छा शेयर मार्केट में परफॉर्मेंस की तरफ ले जाने के लिए लेसन्स मिले हुए हैं। उम्मीद करता हूं ये वीडियो कुछ ना कुछ आपको बेहतर लगा होगा। लाइक और शेयर कीजिएगा, ArvindSir Motivation चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।